नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTak, मैं हूं रजत देवगन। आज शुरुआती सत्र में तो कमाल का एक्शन देखने को मिला था, एक बार तेजी पकड़ ली थी, सत्रह के लेवल तक पहुंच गए थे, लेकिन उसके बाद आई मुनाफा वसूली। ये जो तेजी थी शुरुआती पंद्रह मिनट ही टिकाऊ थी, लेकिन उसके बाद तो वन वे ट्रैक पे टूट रहे थे और एक बार तो दिन की ऊंचाई से लगभग एक सौ सतहत्तर अंक Nifty ने गवा दिए थे, लेकिन निचले स्तरों से फिर से संभलते हुए नजर आए। मुद्दा ये कि एक रेंज में फंसे हुए हैं और इस रेंज में भी बहुत ज्यादा वोलेटाइल मूव्स देखने को मिल रहे हैं। आज के दिन का ओपन Nifty का सत्रह हज़ार छह सौ पचानवे का था, तेजी पकड़ी तो सत्रह हज़ार सात सौ चौंसठ तक पहुंचे, लेकिन ये शुरुआती पंद्रह मिनट का एक्शन था, उसके बाद सरेंडर कर गए। सत्रह हज़ार पाँच सौ सतासी ये आज के दिन का लो है और क्लोजिंग देखो आप तो सत्रह हज़ार छह सौ पचपन की है। क्लोज टू क्लोज बेसिस पे मात्र दस अंक ही गवाए, लेकिन उठापटक जोरदार। Nifty बैंक एक सौ उनतालीस अंक गिरकर बंद हुआ है और साथ साथ Sensex अड़तालीस अंकों की गिरावट के साथ हुआ है बंद। लेकिन ये प्राइस एक्शन को इंट्राडे चार्ट्स के जरिए समझिए आप। सबसे पहले पांच मिनट का टाइम फ्रेम है आपकी स्क्रीन पर Nifty का, और जिस मूव की मैं बात कर रहा हूं शुरुआत तो काफी जबरदस्त थी और शुरुआती पंद्रह मिनट में ही आज दिन का उच्चतम स्तर छू लिया था। सत्रह हज़ार सात सौ चौंसठ आपको टॉप मोस्ट लेफ्ट कॉर्नर पर दिखाई देगा और उसके बाद जो भयंकर तरीके से टूटे थे, एक बार तो बहुत डरा दिया था, एक सौ सतहत्तर पॉइंट साफ हो गए थे, सत्रह हज़ार पाँच सौ सतासी का लो लगा दिया, लेकिन निचले स्तरों से खरीदारी आई, एक बार फिर से सत्रह हज़ार सात सौ के लेवल को अटेम्प्ट कर दिया, लेकिन ये बिल्कुल एक जिगजैग मूवमेंट है और ये एक एंड डिसीजन वाली मार्केट है, साफ तौर पे ये चार्ट्स दर्शा रहे हैं। इसी को आगे बढ़ाते हैं। Nifty का पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट है आपकी स्क्रीन पे और ये पिछले कुछ दिनों का प्राइस एक्शन है और आप खुद ही देख सकते हो कि कितनी रेंज जो है वो नैरो होती जा रही है, स्क्वीज होती चली जा रही है। निचले स्तरों से आती है खरीदारी, ऊपर सत्रह हज़ार सात सौ, सत्रह हज़ार आठ सौ के लेवल को इतना कन्विंसिंगली क्रॉस नहीं कर पाते हैं हम और नीचे हम सत्रह पाँच सौ के लेवल को बार बार बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक ये रेंज जो है ये स्क्वीज होती चली जा रही है। अब देखते हैं किस तरफ ये रेंज टूटती हुई नजर आएगी, लेकिन ये प्राइस एक्शन बिल्कुल इनडिसीजन वाला है, कंसोलिडेशन मोड में है इस समय बाजार। आज के दिन में अगर Nifty की बात करो तो सबसे तेज चला है अपोलो हॉस्पिटल्स, लगभग तीन परसेंट का उछाल था। इसके अलावा एक और डिफेंसिव स्टॉक भारती एयरटेल में खरीदारी आती हुई नजर आई, ढाई परसेंट ये चढ़ गया। एनटीपीसी लगभग ढाई परसेंट चढ़ा है। श्री सीमेंट और एसबीआई लाइफ जैसे स्टॉक्स में आज लोअर लेवल से आई है खरीदारी, लेकिन जो गिरावट शो कर रहे थे उसमें था टाटा कंज्यूमर, सवा दो परसेंट हल्का हो गया है स्टॉक। इसके अलावा बजाज ट्विंस, बजाज फिनसर्व और बजाज finance दोनों ही स्टॉक्स हल्के हो गए। ब्रिटानिया और एमएनएम जैसे स्टॉक्स में भी लगभग सवा एक परसेंट से डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली है। सेक्टर स्पेसिफिक एक सेक्टर चला तो क्या जबरदस्त चला, वो था शुगर इंडस्ट्री जुड़ी हुई कंपनियां। स्टॉक्स में आज धुआंधार प्रदर्शन देखने को मिला है। आज शक्ति शुगर बीस परसेंट अपर सर्किट पे फ्रीज था, उगर शुगर दस परसेंट ऊपर, संभौली शुगर लगभग दस परसेंट चढ़ा, केसीपी शुगर आठ परसेंट चढ़ता हुआ नजर आया, रेणुका शुगर लगभग साढ़े सात परसेंट चढ़ा है, मवाना शुगर छह परसेंट अक्रॉस द बोर्ड खरीदारी। इसके अलावा एनर्जी एक और तबका था, खासतौर से power सेक्टर से जुड़ी जो कंपनियां थी वहां पर आज के सत्र में एक्शन था, जिसमें टाटा power साढ़े चार परसेंट चढ़ा है। इसके अलावा एनटीपीसी ढाई परसेंट मूव देकर गया है, आ, साथ ही साथ अदानी ट्रांसमिशन दो परसेंट चढ़ा, अदानी ग्रीन एक परसेंट चढ़ा और साथ साथ oil & gas स्पेस में रिलायंस इंडस्ट्रीज और गेल का प्रदर्शन आज अच्छा देखने को मिला है, लोअर एंड से आई है खरीदारी।
सरकारी बैंक्स, निजी बैंकों पे दाव नहीं लग रहा था, सरकारी बैंक्स पे लग रहा था और उसमें भी छोटे मझौले बैंक्स फ्रंट फुट पे आके बैटिंग कर रहे थे, जिसमें सेंट्रल बैंक सात परसेंट चढ़ा, पीएनबी आज चार परसेंट चढ़ा है। इसके अलावा आईओबी सवा तीन परसेंट चढ़ता हुआ नजर आया। बैंक ऑफ महाराष्ट्र और पंजाब एंड सिंध बैंक लगभग एक परसेंट से सवा एक परसेंट चढ़े। मेटल्स कुछ चुनिंदा स्टॉक्स थे जो एक्शन में थे, जैसे कि JSPL steel authority, Tata steel डेढ़ परसेंट से तीन परसेंट चढ़ गए। इसके अलावा जेएसएल, वेदांता, नालको इन स्टॉक्स में एक्शन तेजी की साइड पे था। हेल्थ केयर और फार्मा स्टॉक्स में भी कुछ चुनिंदा स्टॉक्स का एक्शन तेजी की साइड था, जिसमें एक स्टॉक था वोकहार्ट, कमाल कर रहा था, पांच परसेंट की तेजी के साथ हुआ है बंद। इसके अलावा अपोलो हॉस्पिटल्स तीन परसेंट चढ़ा है, लाल पाथ लैब्स लगभग डेढ़ परसेंट चढ़ा है, सिप्ला, ग्लेनमार्क, फाइजर ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे फार्मा क्षेत्र में जहां पर एक्शन तेजी का था। जो नहीं चले वो थे एफएमसीजी। आज यहां पर प्रॉफिट बुकिंग कंप्लीटली विजिबल थी। टाटा कंज्यूमर सवा दो परसेंट टूटा है, कोलगेट साथ ही साथ ब्रिटानिया डेढ़ परसेंट हल्के हो गए, हिंदुस्तान यूनिलीवर, नेस्ले, यूबीएल जैसे स्टॉक्स में आज प्राइस एक्शन नेगेटिव साइड पे था। आईटीसी आधा फीसदी टूटा है, लेकिन जो चढ़ा है इसी सेक्टर में वो है वरुण बेवरेजेस। आज जोरदार एक्शन था वरुण बेवरेजेस में। Private sector bank, private banking space में आज के सत्र में मुनाफा वसूली देखने को मिली है, जिसमें federal bank, IDFC first bank और सिटी यूनियन बैंक सबसे ज्यादा टूटे हैं, सवा एक परसेंट से पौने दो परसेंट हल्के हो गए। इसके अलावा दिग्गजों में कोटक बैंक और एक्सिस बैंक में भी मुनाफा वसूली देखने को मिली और आरबीएल लगभग एक परसेंट टूट कर हुआ है बंद। एफएनओ में जो आज एक्शन था, आज टायर सेक्टर से जुड़ी जो कंपनियां थी वो कमाल कर रही थी। उसमें एफएनओ में जो लिस्टेड है वो है अपोलो टायर्स, सात परसेंट की तेजी के साथ हुआ है बंद और दिन की ऊंचाइयां छूते छूते बंद हुआ है, तो अच्छा प्राइस एक्शन था। इसके अलावा श्रीराम ट्रांसपोर्ट लगभग पांच परसेंट चढ़ा है वायदा कारोबार में, क्रॉम्पटन ग्रीव्स लगभग साढ़े चार परसेंट चढ़ता हुआ नजर आया और टाटा power और अंबुजा सीमेंट दोनों में ही प्राइस एक्शन स्ट्रांग था। टाटा power तो आज खैर कमाल कर ही रहा था, साढ़े चार परसेंट ऊपर बंद हुआ और अंबुजा सीमेंट में भी आज दोपहर बाद तेजी स्ट्रांग दिखाई दे रही थी, साढ़े चार परसेंट ये बंद हुआ। ऐसे स्टैटिक मार्केट में जहां पर बहुत ज़्यादा कोई मूवमेंट नहीं है, क्लोज टू क्लोज बेसिस पे, इंट्राडे बेसिस पे कुछ स्टॉक्स धमाका करते हैं और वो है मिड कैप कैटेगरी से जुड़ी हुई कंपनियां। आज भी बहुत स्टॉक्स में एकदम से लोअर लेवल से आई खरीदारी, उसमें पहला है जीएमएम फॉडलर, इस स्टॉक में साढ़े आठ परसेंट के रिटर्न बैठे। एलजी ब्रदर्स में लगभग साढ़े आठ परसेंट के रिटर्न्स और जैसे मैंने बताया कि टायर कंपनियां तेज थी ही, आज जेके टायर में शुरुआती टिक से ही स्ट्रॉन्ग मोमेंटम बन गया था और आठ परसेंट की तेजी के साथ हुआ है बंद। इसाब इंडिया और जीएमडीसी सात परसेंट से ज्यादा की चढ़ाई चढ़ गए। विजया डायग्नोस्टिक लगभग सात परसेंट चढ़ा है, टाटा इन्वेस्टमेंट लगभग साढ़े छह परसेंट चढ़ा। कल्पतरु power, ईज माई ट्रिप और ब्रिगेड जैसी कंपनियां जो हैं इनके स्टॉक्स छह परसेंट से साढ़े छह परसेंट चढ़े हैं। ईज माई ट्रिप में लेटर हाफ में अच्छी तेजी देखने को मिली है। लेकिन आज का चार्ट ऑफ द डे है गुजरात एल्कलीज, जहां पर जोरदार प्राइस एक्शन देखने को मिला है। इसने तीन हफ्ते के हाइस को निकाला है, पॉजिटिव सेंटीमेंट क्रिएट हो गए, लेकिन जो मैक्सिमम खरीदारी हुई है वो है दोपहर बाद, अच्छी तेजी के साथ हुआ बंद। और आज के सत्र में इंपॉर्टेंट थे दो लेवल्स जो ट्रैक हो रहे थे, एक था 923.5 के आसपास और एक था 934, 935 के आसपास।
और ये दोनों ही लेवल्स इसने आज इंट्राडे में ही क्रॉस कर दिए। सबसे पहले शुरुआती एक घंटे में आज के एक बार हाई लगा था 926.55, उसके बाद हल्की गिरावट थी तो ऐसा लगा कि सरेंडर कर जाएगा, लेकिन जी नहीं, लोअर लेवल से आई खरीदारी और कमाल की खरीदारी उसके बाद बनती चली गई और इसने दोपहर बाद एक बार 934 935 के स्तर को भी क्रॉस कर दिया। तो उसके बाद तो जो तेजी बनी है, दिन की ऊंचाइयां छूते छूते बंद हुआ है। प्रीवियस क्लोज था 887.9, आज के दिन का ओपन था 892.7, उसके बाद हल्का सा डिप आया, 891.15 का लो लगाया, दिन का हाई है 961.2 और जैसे मैंने बताया रियल प्राइस एक्शन शुरू हुआ था 934 935 के लेवल के ऊपर, क्लोजिंग भी 961.20 की आई है जो दिन का हाई है और रिटर्न बैठा है लगभग सवा आठ परसेंट का। कमाल का मूव था, स्ट्रॉन्ग एक्शन में था, इंट्राडे एक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग, लेकिन किसी भी निवेश से पहले अपने वित्त सलाहकार की राय जरूर ले लें। ऑलरेडी सेटअप आज के दिन का स्ट्रॉन्ग हो चुका। आज की जो लिस्टिंग थी उसने किया है धमाका। ड्रीम फोक्स सर्विसेज की मच अवेटेड लिस्टिंग थी क्योंकि इसमें इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में बहुत स्ट्रॉन्ग सब्सक्रिप्शन फिगर्स थी, तो एक्सपेक्टेशन तो ये थी कि अच्छी लिस्टिंग हो सकती है। 30 परसेंट तक ग्रे मार्केट प्रीमियम बता रहा था कि ड्रीम फोक्स का आईपीओ पॉजिटिव खुलता हुआ नजर आएगा, लेकिन तीन सौ छब्बीस रुपए इशू प्राइस के मुकाबले ओपन ही हुआ पांच सौ आठ रुपए सत्तर पैसे पे, यानी कि छप्पन परसेंट प्रीमियम के साथ हो गई लिस्टिंग। इतनी जोरदार लिस्टिंग थी, हाई लगा दिया 549 का, उसके बाद आई मुनाफा वसूली और दिन का लो है 448, क्लोजिंग है 462.85, यानी क्लोजिंग आधार पर भी देखोगे तो अपने इशू प्राइस से लगभग 42 परसेंट के रिटर्न बैठे हैं और निवेशकों की हुई है चांदी, जिनको भी अलॉटमेंट आई उनको प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। और तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक का आईपीओ दूसरे दिन ओवर सब्सक्राइब हो चुका है, 1.53 टाइम्स के ओवर सब्सक्रिप्शन फिगर्स आ चुके हैं। अब आगे क्या होगा, देखिए ओपेक प्लस मेंबर्स की बैठक में फैसला तो ये हुआ कि एक लाख बैरल प्रतिदिन कच्चे तेल की सप्लाई को घटाया जाएगा, लेकिन ये डिसीजन को रिवर्स किया गया है। पहले एक लाख बैरल प्रतिदिन सप्लाई बढ़ाई गई थी, अब अक्टूबर ऑनवर्ड्स ये जो सप्लाई है ये एक लाख बैरल प्रतिदिन घटा दी जाएगी, क्योंकि इस समय कच्चे तेल के बाजार में जिस तरीके की गिरावट आई है प्राइस में, उसको कंट्रोल करना भी ओपेक प्लस मेंबर्स की प्राथमिकता है। तो यहां से तो कोई संकेत मिल नहीं रहा है। कल के सत्र में एकदम से कच्चा तेल उछला था दो तीन परसेंट, आज फिर से ऊपरी स्तरों पर हो गया धड़ाम, मुनाफा वसूली आ गई। ऊपर से अमेरिकन मार्केट्स आज खुलेंगे, कल हॉलीडे पे थे, लेकिन आज देखना होगा कि किस तरीके का प्राइस एक्शन वहां पर देखने को मिलता है, तो वो क्लोजली ट्रैक होगा और वो डिफाइन कर देगा कल एशिया बाजारों का मूड माहौल कैसा है। हमारे मार्केट्स पिछले हफ्ते के हाई को नहीं निकाल पाए, 17,777 का हाई था Nifty का पिछला, उसको हम क्रॉस नहीं कर पाए। आज वहां तक एक बार अटेम्प्ट तो कर लिया था, लेकिन वहां पर जाते ही बुल्स की हिम्मत जवाब दे गई और ऊपरी स्तरों पर आ गई मुनाफा वसूली। बुल्स इस समय 17,400 17,500 के लेवल को बहुत ज़्यादा डिफेंड कर रहे हैं। बार बार 17,500 के लेवल पे अगर जाते हैं उसके करीब तो फिर से खरीदारी आ जाती है। देखते हैं क्या ये लेवल्स बचा पाते हैं कि नहीं, क्योंकि जैसे मैंने बताया इस लिंक के शुरुआत में कि बहुत ही रेंज जो है वो टाइट होती चली जा रही है। तो देखते हैं 17,400 17,500 बुल्स बचा पाते हैं कि नहीं। बचा गए तो बढ़िया, लेकिन ऊपर बेयर्स का दबदबा इतना है, 17,700 17,800 के लेवल को मल्टीपल टाइम्स उन्होंने अटेम्प्ट कर लिया है, लेकिन इस लेवल को निकाल नहीं पा रहे हैं। अगर निकाल दिया तो कमाल होगा, लेकिन फिलहाल एक रेंज में ही फंसा हुआ है बाजार। देखते हैं किस करवट बैठता है। फिलहाल एक कंसोलिडेशन का मोड इस समय इंडियन मार्केट्स पे देखने को मिल रहा है।